जो जो फाइंड कॉल डिटिल्स ऑफ एन्य मॉबाइल नमबर इन्यों ऐंडॉइट फोन आजके वीडियो में इस में इस में इस मैथड को किस सरी के से एपलाई करना है वही मैं आपको बाता हूँगा लेकिन यहां पर मैं आपको वीडियो प्रोसेट करने से पहले इक बाद वो clearly mention करना चाहता है कि इसका use किसी के साथ cheat करने के basis पर मत करियेगा नहीं किसी के privacy को leak करने के basis पर अगर आपके security के बाथ हैं तो आप जो इस प्रोस्ट को apply कर सकते हैं आप इस मैं जो method में आपको बता का method का use करके आप अपने mobile के सारी calls के details आप इसलिए find out कर सकते इवन कोई भी मोबाल की details यानि की call के history को आप easily find out कर सकते हैं लेकिन इस process को apply करने के लिए आपको अपने mobile के ही phone अगर आपको दूसरे की mobile के details को जानना है तो यह जो method में आपको बतारो यह method आपको उसके mobile में करना होगा तो यह जो method है simply इसी तरीके से work out करता है तो सबसे पहले आपको अपने Google Chrome browser में जाना है और यहाँ पर आपको simply search करना है easy logger sign up एक application है जो आपको अपने mobile में install करना होगा तो पहले आपको install करना है और यहाँ पर registration complete करना है easy logger पर यहाँ पर simply आपको अपना नाम अपना last name अपना email ID और यहाँ पर आपको password डालना है उसके बाद confirm password करके sign up का जो process है वो complete कर लेना है तो यह process मैंने already complete कर दिया है ताकि यहाँ पर time consume ना हो उसके बाद directly आपको यहाँ पर करने के बाद इस easy logger में आपको login हो जाना है तो login होने के लिए आपको पहले application install करना होगा application का install करने के बाद ही वहाँ पर login होना है तो पहले हम यहाँ पर easy logger का जो application है उसे simply download कर लेंगे download करने के लिए आपको simply search करना है easy logger login जैसे आप search करेंगे दर इसके बाद यहाँ पर आपको इस application को download करने का option बिल जाएगा you can see that top site में आपको यहाँ पर download application का option दिखेगा directly आपको इस पर click कर देना है तो जैसे आप click करेंगे दर इसके बाद यह जो application है आपके android mobile में installed हो जाएगा install होने के बाद इस application को open करना है और आपने जो registration के टाइम पर जो अपना username और password आपने डाला था वो आपको यहाँ पर simply डाल देना है और यहाँ से logged in हो जाना के बाद यहाँ पर आपको दो setting है जो on करके रखना है जो मैंने यहाँ पर already setting रखा है तो example के तोर पर यह मेरे जीफ का mobile है तो यहाँ पर मैंने simply उसका ही नाम यहाँ डाला है और इसके बाद यहाँ पर डाले के लिए आपको log calls और log text यह दोनों option को यहाँ पर आपको enable करना होगा enable करने के बाद अगर आप चाहते कि अपने application को hide करना कोई और ना देखे तो ऐसे cases में आप application को hide भी कर सकते अब यहाँ पर आप call के details को किस तरह के से find out कर सकते इसके लिए आपको यहाँ पर down site में log report का interval का option दिया है तो इसके लिए आपको select करना है कि आपको पहले कौन से दीन तक का कौन से दीन का कौन से date तक का call details चाहिए तो वह आपको पहले आप इस select करना होगा और कौन से time पर आपको यहाँ पर call का detail है वह आपको send करना है वो timing भी आपको send यहाँ पर set करना होगा तो यहाँ पर मैंने एक time send करना है set करने के बाद उसी time पर आपको यह application calls का detail send करेगे आपके email ID पर yes तो यहाँ पर मैंने only process complete कर दिया उसके बढ़ारी के लिए आपको continue option पर क्लिक करना है और यहाँ पर close कर देना है तो यह पूरा process यहाँ पर complete हो चुका है अब उसके बाद यहाँ पर मैंने email ID मैंने set करके रखा है set करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर email ID को में open करूँगा और यहाँ पर easy logger application की तरफ से मुझे एक mail आया है और यहाँ पर मुझे calls की details बिल गई है वैसे यहाँ पर मेरे जो calls में की summary है वो यहाँ पर पूरी पूरी zero है because जो मैंने date and time मैंने select किया था उस date and time के बीच में कोई call हुआ ही नहीं है उसके mobile में तो इसलिए यहाँ पर पूरा अभी zero दिखा रहा है तो इसी तरह के से आप इस method को apply कर सकते है और आपने call की summary को easily find out कर सकते है अपने email id पर लेकिन फिर से मैं आपको बता रहा हूँ इस method को apply करने के लिए आपको जिस भी person के call का आपको detail चीए तो यह method आपको उसके mobile में apply करना होगा तो यह method work out करेगा तो इसी तरह के से आप call की details को find out कर सकते हैं अपने android mobile में